असलाम अलेकुम फ्रेंड्स वेलकम बैक टो एजी फैमिली व्लॉग्स बहुत दिनों के बाद आज मैं व्लॉग शूट कर रहा हूं क्योंकि रमजान का मैना है बहुत टैक्स के शिडूल चर रहा है बिल्कुल टाइब नहीं मिल पता है मुझे इसलिए मैं कुछ नहीं इसलिए आज है थर्स्डे और मूझे तो कल एसन का पहला रोजा और नहीं उसके दावत भी रहेगी तो उसके तयारिया करने के लिए मैं आज कॉलेज ने आया हूं अब मैं आशिक लेकर जाँना मार्केट में जाकर करकर किसारी तो क्वार्त कर्त पार्ड़ कुछ खरीद हैंगे आज ही क्योंकि कल पूरी त्यारी करना है कल मतलब एक्छली पूरा सब बनाना है तो चलिए अब चलते हैं मार्केट को यह आगया नंगु भूंगो इसको हम छोड़का जाएंगे क्योंकि हाँ बच्छो क्योंकि बाहर बहुत ज्यादा धूप है और तीन सबसे पहले हम लोग गए करीम भाई के दुकान पर और वहां से हमने लिया है सारे खड़े मसाले बिर्यानी के मसाले और ड्राइफ फ्रूट्स जो कल लगने वाले हैं उसके बाद में हम लोग गए में मार्केट बर वहां से हमने लिया है सारक अच्छा मसाला जैसे प्याज टमाटर, नीमबू, कोतीमबीर, पुदीना वगएरा वगएरा और रह जाता है सिर्फ गोष्ट और दही जो हम लेंगे कल सुबा में और आज इफ्तार में बना है आम करस, आलू की सब्जी और पूरी साथ में है फूर्ट्स भी शाम के साड़े साथ बज़रे फ्रेंट्स, मैं एहसन और अली निकले घर से बाहर मारकेट जाने के लिए क्योंकि हमें देना है फूलों के हार का ओर्डर, कल एहसन का पहला रोजा है उसे गुलपोशी करने होती है तो उसके फूलों के हार का ओर्डर देने के हम लोग आये थे उसके बाद में हम लोग चले गए डी मार्ट को, वहां से भी कुछ सामन खरीदना था तो सारे सामन भी हमने जल्दी जल्दी खरीद लिये है अलू डिनर का टाइम हो गया फ्रेंड्स वराज डिनर में बना है मसाले बैंगन, खीमे का सालन, छपाती और चावल जल्दी से डिनर करते हैं क्योंकि हम सब लोग जारे बाहर चाय पीने के लिए तो फटा-फट डिनर कर लेते हैं कपू अब बच्चों की बिर्यानी बोल रहा था मैं यह बच्चों की बीमारी खत्म में नहीं हो रही है लास्ट वीक पहले आया दिमार पड़ी उसके बाद में अली फिर साय दिमार हो गई थी अव एहसन बीमार है अब मत्फू जयुक अद गण्ण आपैवश्य०्ध के बाद कार निका रहे में को थोड़ा रून को खोला कार को जिटक लेंगों साफ सके बाद में निकलेंग ये कि तीसमिछ तफू रहा है क्या बोले दाद याते बोले कच्चा कपड़ा फिरा उसके उपर में सुके कपड़ से बोचता है तो फ्रेंट्स हम सब लोग निकले हैं चाई पीने के लिए एक्छली हम लोग जाने हैं लिए चाई वाले के पास लेकिन कफू ने बोला कि बेस पर जाएगे तो हम लोग आई सीटी में चाई पीने के अरे तफू गिरा रहा तफू निक्से गिरा रहा कैसा पीते हो लोग चाई अपनी अपनी पी हो चाई ऐसा है प्रिस यहां भी इंगे जगड़े खतमने के बच्छों के इधर भी आगा जगड़े शुरूरू आईसन ए बटा अस पहला रोजा उखने वाले ने अस्सलाम वालेकुम तुर आपको साय था ना अब तब तरुक काचर लगाई ते लेकिया नहीं आईसन को उठाने के चकर में फ्रेंट्स आयद भी उड़कर बैठ गई है ना अब यह खुद सोएगी ना हमको सोने देगी याद फ्रेंट्स आज एसन का पहला रोजा है इसके लिए खास सहरी में मना है खीमे का सालन, आम का रस, चापाती और साथ में खजूर, खजूर खाने से प्यास नहीं लगती है तो इसके लिए खजूर भी रखाए है हो गए एसन सहरी? हाँ अब आखरतू अब शाम को इफ़तार तक खाना नहीं खाने का, पाने नहीं पीने का, बत्तमीजी नहीं करने का, गाली गरोज नहीं करने का, तमीज से रहने का, बाहर खेलने बिलकुल नहीं जाने का, बाहर खेलने का या तो प्यास लगती, नमास को टाइम पर जाने का, कुरान भी का खरी नेक अमल करने का समझ में क्या अब अब फजर की नमाज को जाएंगी आखकर वड़ा करेंगे नमाज के बाद आकर वापस सौ जाने का जांगे नमाज को पुर्ण शुब के साइड दस बज़रे और मैंने कुकिंग स्टार्ट कर दिया है सबसे पहले बना रोग गरम मसाला तो उसके लिए सारे खड़े मसाले मैंने निकाल के रख दिया है अपनी इसाब से खड़े मसाले डाल कर मैं इसमें भून लूगा और इसको पीस कर इसका बी बियानी बनानी है बाहर को मसाल परवड़ेगा नहीं और इसके लिए जाधा जायका भी होता नहीं एक घर का मसाला होता है थोड़ा बियानी मसाला तो भी ज्यादा टेस्ट आता है प्रेंट्स गोष्ट को मैंने पूरा मसाला के रख देए तही गरम मसाला बियानी मसाला हल्दी में जो कुछ मसाला डालना था सब कुछ जल के रख देए टमाट्रों को ति मुर्पिदियने सब कुछ डाला इसमें अब यह से मैं रखूंगा तीन बज़ दक मैरेने के लिए तीन बज़ए बनाना स्टार्ट करूंगा तीन से चार विच में गोष्ट गल जाएगा चार से प्यास की पीछ में चावल पक चाएंगे असर से पहले मारे बेर दिन त्यार हो जाएगे इंशालला और यहां पर प्यास दिविशा को प्राय करना है और घर की कंडिशन माशा मुझे अभी सब प्रिपरेशन अभी हुआ है अब नमाज के बाद तीन बजे मुझे में स्टार्ट कर रहा है बनाना रिफ्तार के लिए भी त्यारी करने भी फूट सब लोग कर लेंगे अंदर लेकिन पूरा सेटिंग आरेजमेंट करना है रहा है और फिर हाथ काम पर दोने अब अब आरेजमेंट करना है चाल रहा है भी बहुत प्यास लग्ची के अब क्या होता है तो फ्रेंट्स अब मैं कुकिंग स्टार्ट कर रहा हूं तो चूला लागा दिया है पतीला चड़ा दिया इसके उपर और पतीला बहुत चोटा है इसमें सिर्फ 5 kg बनती है इस दि नहीं होगा तो अब भूबू आधा कर दो अब फ्रेंट्स वापर गोश्च मैरिनेट्शन के लिए रखाता है मैरेट हो गया है और यहां पर पतीला चड़ा कर तेल गड़ं कर लिया है तो इसमें पूर्ष दालेंगा और गोश्च दो कलने तक अच्छे से पकाएंगे अली मद्दाल बेटा गराम है अच्छे सबसे कलने के लिए कमसे का मादा पॉन बंटा लगेगा बारवा चेक कर देंगे और उसे मीडियम फ्लेफ पर अच्छे से दंपर गोश्च को पकाएंगे चार विश्ट की गल जाया गोश्च फ्रेंट्स चावल पकने लिए रख दिये है गोश्च गल सुगा थे इसको मैंने दो पार्ट में डिवाइट कर दिया तो बिर्यानी दंपर छोड़ दिया है फ्रेंट्स यह अंदर वाले गैस पर छोटा वाला बहुना रख दिया है मैंने दंपर और बड़ा वाला डेग है इसे मैंने बाहरी दंपर छोड़ दिया है और मैं जार उसर के नमाज के लिए फ्रेंट्स यह मैंने एसन को लाया गिफ्ट कल्टी माट से एसन को यह चाहिए दे जूते लेकर आए हम पहने का इसन इता तो दिखा तो तो कैसा तैयार हो नहीं भजी बना रहे तो और एसन त कपड़े दिलाए है यह जोते मैंने दिलाए है तो यह किछन में अच्छी बड़ी जागा तो यहां पर हम बढ़ाएंगे चेंट्स को और हॉल में बढ़ाएंगे लेडिस को क्यों और एसन तयार होकर आ गया है फ्रेंट्स पुरा माशाला बलत प्यारा लग रहे है नजदिका तो एसन अभी पजाशन बागी इफ्तार के लिए तो एसन को पहला रोज हो जाएगा मुट्व में प्यास लगे है इसन इस व्लॉग को मैं यहीं अंड कर रहा हूँ फ्रेंट् पोशी का वीडियो रहेगा अगले व्लॉग में तो हमारे साथ बनिये रहेगा नेक्स्ट वीडियो में भी तो मिलते हैं अगले व्लॉग में तब तक के लिए अल्ला आफिज